बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम पढ़ने वाले हैं या फिर आपको मैं बताने वाला हूँ कि OSPE किस तरह आती होती है। OSPE हमारी आज ही हुई है KMU final proff की फोर्थ ईयर के। तो उसमें जो आज न्यूरो का ब्लॉक था उसके मुतल्लिक क्या क्या स्टेशंस आए थे वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरा स्टेशन जो स्टार्ट हुआ था स्टेशन नंबर वन से, वो था मेडिसिन का न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन थी मोटर सिस्टम की। उसमें बेसिकली करना क्या था कि पहले पहले आप जो है ना कंसेंट लेते हैं और उसके बाद उन्हें कहते हैं कि आपको तकलीफ़ वगैरह नहीं होगी, इस तरह बातें करके। उसके बाद जो है ना आप उसके प्लांटर्स चेक करते हैं, बेबिंस्की साइन चेक करते हैं, बाकी रिफ्लेक्सेस चेक करते हैं। आपके पास जो है रिफ्लेक्स हैमर होना चाहिए। आज तो वहाँ पड़ा हुआ था लेकिन हमारे पास नहीं था। पिछली बार जो ब्लॉक की OSPE हुई थी तब हमारे पास नहीं था, तो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मसल की टोन, पावर, स्ट्रेंथ, ये चीज़ें, ठीक है। और उसके बाद सेरेबेलम के फंक्शन, अगर आप जो है ना कह नहीं सकते या करवा नहीं सकते तो एटलीस्ट कह दें कि I would like to check the cerebellar functions, ठीक है। ये मैंने मिस्टेक की थी इसलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। स्टेशन नंबर वन क्लियर हो गया। फिर आते हैं स्टेशन नंबर टू पे, फॉरेंसिक का स्टेशन था। धतुरा के सीड्स पड़े हुए थे, फेटल डोज, फेटल पीरियड और मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस पूछी हुई थी, ठीक है। फिर आते हैं तीसरे पे। तीसरे में हमारे पास था फॉरेंसिक का वाइवा था, फॉरेंसिक psychiatry की डेफिनेशंस थी बेसिक, ल्यूसिड इंटरवल हो गया, F U G U E fugue लिखा हुआ था, ठीक है। तो वो था, कॉन्फेबुलेशन था, मैम अच्छी थी, उन्होंने एक ही दो ही पूछी, कहते कोई सी भी बता दो, ठीक है। स्कल फ्रैक्चर की टाइप्स थी, ठीक है। एलिवेटेड था, डिप्रेस था, गटर और लीनियर आए हुए थे, ठीक है। तो उसमें भी कोई दो तीन बतानी थी। और उसके बाद जो है हमारे पास स्टेशन नंबर फोर आ गया, फिर फॉरेंसिक का वाइवा था, ठीक है। अल्कोहल पॉइजनिंग थी, उसके स्टेजेस एक्साइटेशन, नार्कोसिस, इनकोऑर्डिनेशन, ये चीज़ें पूछी हुई थी। फेटल डोज, फेटल पीरियड्स और लैब के टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट थे कि ब्लड से, सी एस एफ से, यूरिन से और विट्रस से ये निकाल सकते हैं हम, ठीक है। अल्कोहल उसने पी हुई है, यूरिया अल्कोहल ब्रेथ टेस्ट भी था, ठीक है इसमें। फिर उसके बाद जो है इसका एंटीडोट भी पूछा हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं स्टेशन नंबर फाइव पे। स्टेशन नंबर फाइव में हमारे पास जो है ना community medicine का एक तस्वीर सी बनी हुई थी, उसमें इंसिडेंस और प्रेवलेंस की डेफिनेशन पूछी हुई थी और मतलब दौरानिया दिया हुआ था। लाइक फॉर एग्जांपल हम कह लेते हैं कि अक्टूबर वन से लेकर नेक्स्ट साल के अक्टूबर तक, ठीक है। तो उसमें कितने लोग नए केसेस आए और कितने प्रेवलेंस, ये आप जो है ना उसमें हयात में बुक है उसके अंदर तस्वीर बनी हुई है इसकी, वहाँ से देख लें, ठीक है। इंसिडेंस प्रेवलेंस कैलकुलेट करना था, फोर और एट जवाब आता था, like you calculate the people, ठीक है, और उसके बाद आप लिख लेते थे, ठीक है। स्टेशन नंबर फाइव हो गया। फिर स्टेशन नंबर सिक्स आ गया। स्टेशन नंबर सिक्स में जो है ना कम्युनिटी का सिनेरियो था इस तरह का कि सात हज़ार लोग जो है वो पच्चीस साल तक उनके ऊपर स्टडी की गई, ठीक है, कि उनके अंदर जो है सात हज़ार ये लोग थे और दस हज़ार कंट्रोल्स थे हमारे पास कि उन्होंने बीटल चूइंग की तो उनके पास जो है डिज़ीज़ हुई या ना हुई, ठीक है, ये सवाल था। तो फिर ये स्टडी टाइप कौन सी थी, मोस्ट प्रोबेबली कोहॉर्ट थी, मैंने कोहॉर्ट ही लगाई है, ठीक है। बाकी इसमें मॉर्बिडिटी का आपको कौन सा साइन पता चलता है, मैंने तो इंसिडेंस लिखा है कि कितने लोग आ, लोगों को ये हो रहा है ना, इसलिए मैंने इंसिडेंस लिखा है। इसी सिनेरियो के मुतल्लिक सवाल था, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हमारे पास एक्सटर्नल का एक वाइवा था जिसके अंदर उसने स्टडी डिज़ाइंस पूछे हुए थे। आपको सारे स्टडी डिज़ाइंस का पता होना चाहिए, मतलब केस कंट्रोल क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल क्या होता है, उसके अलावा कोहॉर्ट क्या होता है, एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ क्या होती हैं, इंटरवेंशनल स्टडीज़ कौन कौन सी होती हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और इसके मुतल्लिक ये बताया था, मतलब फॉर एग्जांपल प्रेवलेंस किससे चेक होती है, इंसिडेंस किससे चेक होती है, और सबका measure of measurement, test of measurement कौन से हैं, लाइक हम कोहॉर्ट से रिलेटिव रिस्क मेजर करते हैं और केस कंट्रोल से ऑड्स रेशो मेजर करते हैं, ये भी पूछा हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद स्टेशन नंबर एट पे आते हैं। स्टेशन नंबर एट में हमारे पास कम्युनिटी का इंटरनल वाइवा था जिसके अंदर बेसिक डेफिनेशंस पूछ रहे थे, डेटा क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, बायोस्टैटिस्टिक्स क्या होती है और epidimeology क्या होती है। फिर उसके बाद जो है nine ten eleven sorry eight लिखा गया है, ठीक है। उसके अंदर हमारे पास डिप्रेशन की एक प्रिस्क्रिप्शन आई हुई थी, माइग्रेन की प्रिस्क्रिप्शन आई हुई थी और जनरलाइज्ड बॉडी सीजर्स की जो है प्रिस्क्रिप्शन आई हुई थी, ठीक है। आपको लिखवाते होते हैं, वही बस लिखनी होती है। फिर उसके बाद हमारे पास स्टेशन नंबर ट्वेल्व की अगर बात करें तो इसके अंदर हमारे पास एक्सटर्नल का वाइवा आया हुआ था फार्मा का। उसके अंदर मायो एम ए ओ इनहिबिटर्स की क्लासिफिकेशन पूछ रहा था, मतलब कि एम ए ओ ए होती है और बी होती है, ठीक है। एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट एमिट्रिप्टालिन और इमिप्रामीन नॉरट्रिप्टालिन। उसने कहा कि नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस की जो है वो ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, तो उसकी इमिप्रामीन है, ठीक है। और चीज़ रिएक्शन क्या होता है, ये एम ए ओ इनहिबिटर्स के साथ होता है, ठीक है, चीज़ रिएक्शन ये भी पूछा हुआ था उसने। फिर उसके अंदर हमारे पास जो है ना इंटरनल का वाइवा आ गया, उसके अंदर लिथियम के साइड इफ़ेक्ट्स थे, ठीक है, वो एप्स्टीन एनोमली एक साइड इफ़ेक्ट उसका बहुत इंपॉर्टेंट, वेलप्रोएट के साइड इफ़ेक्ट्स थे और पार्किंसन ड्रग की क्लासिफिकेशन पूछी हुई थी उसने, ठीक है।
फिर उसके बाद हम आते हैं कि स्टेशन नंबर 14 पे क्या था। स्टेशन नंबर 14 पे जो है ना पाइलोसिटिक एस्ट्रोसाइटोमा की उसने तस्वीर लगाई हुई थी रॉबिन से, ठीक है, और उसके आइडेंटिफिकेशन पॉइंट्स बताने थे कि उसकी जो है ना वेल कम सरकमस्क्राइब्ड होता है, सिस्टिक होता है, मिक्सॉइड और म्यूकॉइड अपीयरेंस होती है उसकी, ये चीज़ें बतानी थी, ठीक है। और ट्रीटमेंट जो है ना इसका कंप्लीट सर्जिकल एक्सिजन है। उसके अलावा ग्रेड ऑफ ट्यूमर में अगर हम बात करें तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक ग्रेड वन का ट्यूमर है पाइलोसिटिक एस्ट्रोसाइटोमा। फिर उसके बाद जो है हमारा स्टेशन 15 और 16 आता है। इसके अंदर हमारे पास जो है ना पैथोलॉजी के कुछ सवाल थे, जिसके अंदर जो है मल्टीपल स्क्लेरोसिस पूछा गया, उसके बाद जो है ना गुलियन बैरी सिंड्रोम पूछा गया, लीवी बॉडीज़ पार्किंसंस में होती हैं, पार्किंसन विद लीवी बॉडीज़ वो क्या होती हैं, अल्फा साइन्यूक्लियन मैंने बताया उसे, ठीक है, ये चीज़ें थी। उसके बाद जो है हमारे पास जो वाइवा था, psychiatry का एक वाइवा था, ठीक है, उसके अंदर उससे पूछने थे कि तुम्हें सिम्टम्स क्या हैं, मोर लाइक हिस्ट्री लाइक था, मोर हिस्ट्री लाइक था, लाइक उससे पूछना था कि तुम्हें ये सिम्टम है, तुम्हारे घर के में ये होते हैं, तुम अकेले रहना पसंद करते हो क्या, कब होता है, कैसे होता है, ख़ुदकुशी की कोशिश की है नहीं की, ये चीज़ें, ठीक है। तो more history taking of psychiatry like depression का उसे पता करना था, उसके सिम्टम्स पूछने थे उससे। और जो लास्ट है वो ये है कि एक हिस्टोलॉजिकल अपीयरेंस बनी हुई थी, ठीक है, उसमें शिवानोमा था, ठीक है। तो शिवानोमा में हमें पता है कि एंथोनी ए और एंथोनी बी सेल्स होते हैं, लेकिन उसने उसका मैलिग्नेंट काउंटर पार्ट पूछा था, ये मुझे कंफर्म नहीं है कि क्या है, लेकिन ये सवाल थे, ठीक है। तो इसके अलावा भी अगर आपको कुछ सवाल हो तो आप कमेंट्स में पूछ लें। अगर आप ये चीज़ें कर लें आपको आइडिया हो गया होगा कि पूछते क्या क्या हैं, ठीक है। Thank you very much.